Right, so let's begin with the current affairs. एक क्लास के अंदर हम लोग एक मंथ का करंट अफेयर करने की कोशिश कर रहे हैं और आज जो है हम लोग बात करने वाले हैं October मंथ के करंट अफेयर की। October मंथ के करंट अफेयर की बात कर रहे हैं और शुरू करते हैं क्लास को। I just want your attention everyone, ताकि आप जो है आ, मेरे साथ जुड़ के जो है फटाफट इन करंट अफेयर्स को फॉलो करके अपना जो एग्जाम है IB ACIO सबसे पहला एग्जाम है आपके सामने, उसको हम लोग बहुत तेजी से बहुत अच्छे से समझ के क्रैक करें, राइट। चलिए, तो बात ऐसी है, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं, आपका October मंथ है और नोबेल प्राइज जो है वो आ, मिलते हैं। सो नोबेल प्राइज के ऊपर हमारा सवाल पूछा जा सकता है। तो बात ऐसी है कि क्या क्या इंपॉर्टेंट आज नोबेल प्राइज से रिलेटेड चीज़ें हैं। एनुअली इन नोबेल प्राइज को दिया जाता है, छह कैटेगरीज में दिया जाता है, याद रखिएगा छह कैटेगरीज में इन नोबेल प्राइज को दिया जाता है, जैसे कि आपका physics, chemistry, medical science and economy and literature and peace. तो ये छह कैटेगरीज हैं जहां पे नोबेल प्राइज दिया जाता है। ये नोबेल प्राइज दिया जाता है एक फाउंडेशन, एक संस्था के द्वारा, जो कि कहां पे है, स्वीडन के स्टॉकहोम शहर में है। स्वीडन के स्टॉकहोम शहर में एक संस्था है नोबेल फाउंडेशन, वहां से इसके अवार्ड्स को दिया जाता है, ठीक है, राइट। अब याद रखिए जो पीस प्राइज है, जो नोबेल पीस प्राइज है, देखो छह कैटेगरीज है, छह फील्ड्स हैं। इन छह फील्ड्स में जो पीस वाला फील्ड है, यानी कि पीस कैटेगरी में जो नोबेल प्राइज दिया जाता है, वो नोबेल प्राइज आपका आ, आ, कहां से, स्वीडन स्टॉकहोम से नहीं दिया जाता, वो किसी और जगह से दिया जाता है। और वो दूसरी जगह कौन सी है, वो नॉर्वे का ओस्लो शहर है, नॉर्वे का ओस्लो शहर है, समझ गए। तो इतना आपने लर्न करना है कि पीस प्राइज जो है वो स्टॉकहोम में आ, से नहीं दिया जाता, वो नॉर्वे के ओस्लो शहर से दिया जाता है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं, और आगे हमारे लिए काम की चीज क्या है। हमारे लिए काम की चीज है बच्चों, हमें यह देखना है कि कौन से नोबेल प्राइज विनर थे हमारे इस साल के, ठीक है, कौन से नोबेल प्राइज विनर थे इस साल हमारे, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल फिजिक्स के, फिजिक्स की बात करूं तो बेटा आ, आपको पता है क्या करना पड़ेगा, इसमें कुछ ना कुछ आपको आ, कोई ट्रिक देखनी पड़ेगी अपने लेवल पे। जैसे फॉर एग्जांपल फिजिक्स की बात करें, पेरी मुझे याद आ जाएगा, physics Perry Frank and Annie, Perry Frank Annie, P F A, ऐसा लर्न कर सकते हैं। फिजिक्स में किसको मिला, पी एफ ए को मिला, पेरी फ्रैंक एनी, ठीक है। आपको लर्न करना है क्योंकि आपका पेपर है, मेरा पेपर नहीं है, तो आपको मेरे साथ ही इन चीजों को लर्न करना पड़ेगा। यानी कि आपको अगर अच्छे से लर्न करना चाहते हैं तो एक तो जुबान से भी बोलिएगा और लिख भी लीजिएगा कि चलो नोबेल प्राइज जो है वो किसको मिला, फिजिक्स में पेरी, फ्रैंक एंड एनी को मिला, ठीक है। तो ये पीएफए तीन लोगों को मिला ताकि आपको ज्यादा टाइम लर्न रहे, ठीक है। वैसे जनरली क्या है, किसके लिए मिला, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है तो ऐसा सवाल पूछा जाता नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग, अ, मतलब टू सर्टेन एक्सटेंट देख लेते हैं। इन्होंने क्या किया है, इन्होंने बेसिकली पल्स ऑफ सेकंड को जो है कुछ जनरेट किया है। सेकंड जो होता है, अ, लाइट, पल्स ऑफ लाइट जो है, उस लाइट का एक बहुत छोटा कंपोनेंट है, उसको इन्होंने क्या किया, जनरेट किया है, ठीक है। Electronic dynamics in matter, electron dynamics in matter. So basically pulse of light एक कोड, एक, you know, एक कीवर्ड है जिसको हम लर्न कर सकते हैं कि इन्होंने उसके रिगार्डिंग काम किया है, राइट, ठीक, ठीक है। चलो दूसरा है केमिस्ट्री के लिए। केमिस्ट्री में किसको मिला है बेटा, मोनगी को मिला है, लुइस को मिला है और, अ, एलेस, अ, एलेक्से को मिला है, एलेक्से को, ठीक है। तो केमिस्ट्री जो है वो किसके साथ सही बनती है, एमएलए के साथ सही बनती है, है ना। जो भी अफसर लोग होते हैं उनको एमएलए के साथ सही केमिस्ट्री बिठानी पड़ती है। मोनगी, लोएस एंड एलेक्से, है ना, इस तरीके से लर्न कर सकते हैं। और ये किसकी बात कर रहे हैं, क्वांटम डॉट्स की बात कर रहे हैं। इन्होंने क्या फाइंड आउट किया है, क्वांटम डॉट्स फाइंड आउट किया है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं मेडिकल साइंस यानी कि फिजियोलॉजी के अंदर। मेडिकल साइंस में हमारे पास है ड्रू एंड कैटलिन, ठीक है। मेडिकल साइंस में कौन है, कैटलिन एंड ड्रू। तो मेडिकल डी से मुझे याद आ जाएगा ड्रू और डी के, है ना, डी के मामा होता है ना, डी के मामा सबका आ, इलाज कर देता है, ऐसा आपने सुना होगा, राइट, ठीक है। डीके मामा सबका इलाज कर देता, मेडिकल साइंस में आपका डीके हो गया, that is Drew and Katalin. इन्होंने क्या किया, इन्होंने बेसिकली कोविड नाइनटीन से रिलेटेड जो है वैक्सीन बनाने की, वैक्सीन से रिलेटेड इन्होंने चीजें फाइंड आउट की थी, राइट। यहाँ पे एक बच्चा कह रहा है सर CAPF के लिए तो थोड़ा डिटेल में देखना पड़ेगा, एब्सोल्युटली करेक्ट, पर अभी CAPF तो अगस्त में होगा ना, डोंट वरी, कंटेंट सेम रहेगा, कंटेंट सेम रहेगा। CAPF के लिए थोड़ा डिटेल में पढ़ लेंगे, लेकिन तब जो CAPF आएगा तो उस हिसाब से देखेंगे, राइट, डोंट वरी, उस टाइम पर भी मैं ही आपको पढ़ा दूंगा, कंटेंट सेम रहेगा, ठीक है। चलो अब ये बहुत अच्छी चीज हो रही है कि CAPF हो गए, जैसे CDS एग्जाम हो गए, इन बच्चों के लिए तो बहुत कमाल की चीज हो रही है कि उन बच्चों को ऑलरेडी ये कंटेंट मिल रहा है, ठीक है, राइट। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, लिटरेचर की बात करते हैं। लिटरेचर में आपका जॉन फॉसे है, ये आप याद रख लीजिएगा। लिटरेचर क्या है, जॉन फॉसे, इनका एक वर्क है यानी कि साहित्यकार है। The other name, the other name जो है वो इसका आंसर है, ठीक है। द अदर नेम बेसिकली इनका काम है। आगे चलते हैं, पीस के लिए किसको मिला है बेटा, पीस के लिए मिला है नरगिस को मिला है, नरगिस मोहम्मदी को मिला है, नरगिस मोहम्मदी को मिला है। ये ईरान से औरत है और इन्होंने बेसिकली क्या किया कि महिलाओं के साथ जो अत्याचार होते हैं, महिलाओं के साथ जो अत्याचार होते हैं उनके अगेंस्ट जो है आवाज उठाई, उनके अगेंस्ट आवाज उठाई। एंड नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इकोनॉमिक्स। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स में क्लाउडिया गॉडलिन है। क्या नाम है? क्लाउडिया गॉडलिन है। इनको बेसिकली जो है अवार्ड मिला है इकोनॉमिक्स में। इन्होंने कुछ विमेन लेबर मार्केट के रिलेटेड जो है वो आ, काम किया है, विमेन लेबर मार्केट के लिए भी काम किया है, राइट। एनडीए के लिए भी डिटेल में पढ़ना, अरे नहीं भाई एनडीए सीडीएस सब पढ़ा देंगे, डोंट वरी, तुम इतना टेंशन मत लो, ठीक है। तुम सोचते हो एनडीए नाम ले लिया तो एनडीए सर पढ़ा ही नहीं रहे। देखो जो पढ़ाई डिफेंस की होती है वो लगभग सेम सेम होती है, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। करंट अफेयर सेम सेम ही दिखेंगे तुमको, अलग कुछ नहीं दिखेगा, राइट। चलो इतना क्लियर है बेटा। इकोनॉमिक्स में क्लाउडिया को मिल गया नोबेल प्राइज, क्लाउडिया को मिल गया नोबेल प्राइज। ये हिंदी में भी मैंने लिखवाया है अपने टाइपिस्ट से, तो आप हिंदी में भी देख सकते हैं। बेटा बहुत मेहनत लगती है इन चीज़ों को बनाने में, लेकिन चलो कोई बात नहीं। आप मेहनत का फल कैसे मिलेगा? जब आपका कोई रिजल्ट निकलेगा। जब आप 20 सवाल जो ib में आएंगे या 25 सवाल CDS में आएंगे, 20 22 25 सवाल आपके CAPF में आएंगे, तो आप उसमें से ज़्यादा सॉल्व कर पाएंगे और मुझे बताएंगे कि सर मज़ा आया, सॉल्व कर पाए हम लोग, तो वो मेरे लिए सबसे बड़ा रिजल्ट होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम लोग बच्चों बात करते हैं आरबीआई के जो गवर्नर हैं उनका नाम क्या है बेटा? शक्तिकांता दास। इनको मिला है एक अवार्ड। यह अवार्ड क्या है? ए प्लस रैंकिंग जो है इनकी हुई है। अवार्ड मिला A plus ranking in the global finance central banker report card 2023 के अंदर, ठीक है। हैज बीन अवार्डेड। तो शक्तिकांता दास जो आरबीआई के गवर्नर है उनको ए प्लस रैंकिंग मिली है global finance central banker report card 2023 के अंदर, ठीक है। अच्छा एक और प्राइज है, वो प्राइज क्या है? Sakharov prize for freedom of thought. Sakharov prize for freedom of thought, ठीक है। ये शाकारोज Sakharov prize for freedom of thought का मतलब है विचार की स्वतंत्रता के लिए शाकारोव पुरस्कार दिया जा रहा है। अब ये जो पुरस्कार है ये किसको मिला है? ये पुरस्कार मिला है महसा अमिनी को। क्या किसको मिला है बेटा? किसको मिला है? महसा अमिनी को मिला है। ये महिला है जो कि ईरान में पुलिस हिरासत में मरने वाली कुर्द ईरानी महिला महसा अमिनी और ईरानी महिला विरोध आंदोलन को विचार की स्वतंत्रता के लिए यूरोपीय संघ के साखारोव प्राइज से सम्मानित किया गया है। इसका मतलब क्या हुआ? ये जो महिला थी ये महिला एक कुर्द ईरानियन महिला थी, ठीक है, ईरान के इससे ताल्लुक रखने वाली ये महिला थी, जिस जो कि पुलिस कस्टडी में इसकी मृत्यु हो गई। मतलब पुलिस वालों ने किया होगा इसके साथ अत्याचार, राइट। पुलिस कस्टडी में इस महिला की मृत्यु हो गई। और ये जो महिला है ये महिला प्रोटेस्ट कर रही थी ईरानियन वुमेन प्रोटेस्ट मूवमेंट में, जहां पे ये ईरान की महिलाओं का सपोर्ट में खड़ी हुई थी कि इनको सप, इनको इनको प्रोटेक्शन मिले, इनको फ्रीडम मिले, इनको ये सब मिले, राइट। अब ये जो साखारोव प्राइज है बच्चों, ये Sakharov prize freedom of thought वाला जो प्राइज है, ये प्राइज यूरोपियन यूनियन का टॉप ह्यूमन राइट प्राइज है। किसका प्राइज है? यूरोपियन यूनियन का टॉप ह्यूमन राइट प्राइज है। ये सवाल पूछा जा सकता है कि भाई साखारोव प्राइज किसको दिया जाता है, किस आ, किसके लिए दिया जाता है? ये इसके लिए दिया जाता है कि कोई भी व्यक्ति जो ह्यूमन राइट्स के लिए लड़ाई कर रहा है, ठीक है, और बाकी लोगों के लिए और बाकी लोगों की फ्रीडम की बात कर रहा है, उसको ये प्राइज मिलता है। किसके द्वारा दिया जाता है? ह्यूमन, ये यूरोपियन यूनियन के द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा? यूरोपियन यूनियन के द्वारा दिया जाता है। चलिए एक और करंट अफेयर है, छोटा सा करंट अफेयर है, ज्यादा घुसेंगे नहीं इसके अंदर। सिंपल है कि कनाडा इंडिया फाउंडेशन अवार्ड है। इस फाउंडेशन अवार्ड को किसको दिया गया है? आपको पता होगा इन्फोसिस के फाउंडर है के एन आर एन आर नारायण मूर्ति, जानते हैं ना नारायण मूर्ति साहब, इनके जो दामाद है वो कौन है? यूके के प्राइम मिनिस्टर है कि नहीं? तो नारायण मूर्ति साहब की जो पत्नी है जिनका नाम क्या है, सुधा मूर्ति, इनको यह अवार्ड मिला है। कौन सा अवार्ड है? कनाडा इंडिया फाउंडेशन अवार्ड, ठीक है, कनाडा इंडिया फाउंडेशन अवार्ड। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बच्चों, एक अवार्ड और है जिसको कहते हैं हम लोग Tata literature live life time achievement award. यह अवार्ड किसको मिला है? एक तमिल राइटर है, तमिल लेखक है, ठीक है, अम्बे इसका नाम है, अम्बे जो है इनका नाम है, जिसको Tata literature live life time achievement award मिला है, ठीक है। देखो मैंने इतना इतना लिखा है, इतना इतना, कितना इतना, चार लाइनों वाला। अब चार लाइनें ही ठीक ठाक हैं, अच्छी खासी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मैंने आपको पढ़ा दिया। अब नेक्स्ट हम लोग बच्चों बात करते हैं बाल साहित्य पुरस्कार 2023। अब देखो बाल साहित्य पुरस्कार 2023 जो है ये ऑनर किसको मिला है इस बार? ये मिला है बेटा दिलीप को। किसको मिला है? दिलीप को। दिलीप जो है बाल साहित्य पुरस्कार 2023 के विजेता है, दिलीप को इस मिला है क्योंकि इन्होंने मणिपुरी लैंग्वेज के अंदर जो है बहुत अच्छा काम किया। ये काम जो है इनका ये है, ठीक है, जो इन्होंने लिखावट की है, इम्बा अमासोंग नंगा बे, मतलब बड़ा मुश्किल है नाम लेना, but it is okay, right. तो आप इतना लर्न कर लीजिए, बाल शास्त्री साहित्य पुरस्कार किसको मिला है बेटा? दिलीप को मिला है। बस इतना लर्न कर लो कि दिलीप को मिला है, क्योंकि ये जो ये जो चीजें होती है ना, ये चीजें एग्जामिनर भी जानता है कि यार ये बच्चे को इतना कौन सा टफ हम लोग पूछें, राइट, तो वो नहीं इस तरीके की चीजें पूछेगा, राइट। पर इंग्लिश लिटरेचर के लिए किसको मिला है? इंग्लिश लिटरेचर के लिए ये किसको मिला है? ये मिला है सुधा मूर्ति को। किसके किसको मिला है? सुधा मूर्ति को मिला है। इन्होंने basically grandparents bag of stories, ये कुछ लिखावट थी, इन्होंने लिखी थी चीजें, इसीलिए। और इसके अलावा जो हिंदी लिटरेचर है वो आ, इसके लिए किसको मिला है? Suryanath Singh for Kotak app. Kotak app जो है सूर्यनाथ सिंह को मिला है कोटक ऐप से। मराठी लिटरेचर के लिए किसको मिला है? एकनाथ को मिला है। मराठी लिटरेचर के लिए एकनाथ मिला है। समझ गए आप लोग? तो बाल साहित्य पुरस्कार दिलीप को मिला है, इंग्लिश लिटरेचर सुधा को मिला है, हिंदी लिटरेचर सूर्यनाथ को मिला है। इतना तीन, दो, तीन, चार चीजें पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं और बात करते हैं Dutch Spinoza prize 2023। Dutch Spinoza prize 2023। अब ये किसको मिला है? ये मिला है जोयिता गुप्ता को। किसको मिला है? जोयिता को। अब देखो डच है ना, डच, डच लोग है ना, तो उनको देख के खुशी होती है, तो डच लोगों को देख के खुशी होती है, तो जोयिता गुप्ता को ये मिला है और इनको ये प्रेस्टिजियस अवार्ड मिला है, ठीक है। क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड उन्होंने काम किया था, बात इतनी सी है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। आगे आपके पास है बत्तीसवां सरस्वती सम्मान फॉर द ईयर 2022। तो ये जो बत्तीसवां, पहली तो बात है कि सरस्वती सम्मान अवार्ड जो है ये कौन सा एडिशन है? बत्तीसवां, पहला सवाल, पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट क्या है बेटा कि ये किसको मिला है? ये शिवा संकारी को मिला है। किसको मिला है बेटा? शिवा संकारी को मिला है। किसको मिला है? शिव संकरी को मिला है, ठीक है। शिव संकरी को मिला है, एक कार्यकर्ता है। इन्होंने बेसिकली एक you know author भी है, मतलब लिखा, लिखने वाली, लिखने, लिखते भी हैं और बहुत अच्छे एक्टिविस्ट भी हैं, राइट। तो इनको ये सरस्वती सम्मान मिला है 2022 का, ठीक है। ओके, 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है। बात करो, बत, बा, बात खत्म। अब आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं और बात करते हैं Satyajit Ray excellence in film life time award 2023। तो देखिए Satyajit Ray excellence in film life time award 2023 किसको मिला है? ये मिला है बेटा हॉलीवुड एक एक्टर है जिसका नाम है माइकल डगलस। किसको मिला है? माइकल, माइकल डगलस को मिला है, ठीक है। किसको मिला है? माइकल डगलस को मिला है, ठीक है। माइकल डगलस जो है सत्यजीत रे एक्सेलेंस अवार्ड मिला है, ठीक है, राइट। इतना क्लियर हो गया। नाउ एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, fifty fourth, fifty fourth international film festival कहां पे हुआ था? गोवा में हुआ था। कहां पे हुआ था बच्चों? गोवा में हुआ था। फिफ्टी फोर्थ इंटरनेशनल कहां पे हुआ था? गोवा में हुआ था, ठीक है। फिफ्टी फोर्थ इंटरनेशनल कहां पे हुआ था? गोवा में हुआ था। क्लियर हो गया। चलो अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। देखिए आगे बात करते हैं award for global leadership by the Harvard Law School. देखो क्या है award for global leadership by Harvard Law School. ये ग्लोबल लीडरशिप का जो अवार्ड है ये किसके द्वारा हुआ है, किसके द्वारा दिया गया है?
बेसिकली हार्वर्ड लॉ स्कूल के द्वारा दिया गया है। किसको दिया गया है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को दिया गया है, जो कि है डी वाई चंद्रचूड़। तो आपने याद रखना है अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप किसको मिला है? हमारे जो सीजीआई है जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, उनको मिला है, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छे से लीडरशिप अपना रोल प्ले किया जब वो आरबीआई के गवर्नर रहे और अभी भी हैं, चलो, पर इन्होंने बहुत अच्छा सा अपना जो रोल है वो निभाया है, ठीक है, राइट। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बच्चों, और एक और अवार्ड की बात करते हैं। 2023 का USISPF ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड। कौन सा? USISPF global leadership award for philanthropy. किसके लिए? Philanthropy and corporate social responsibility. किसके लिए बच्चों? Philanthropy and corporate social responsibility. Clear हो गया? Philanthropy and corporate social responsibility, clear हो गया। तो ये किसको मिला है बेटा? नीता अंबानी को मिला है। किसको मिला है? नीता अंबानी को मिला है। इन्होंने बेसिकली क्या किया है, इन्होंने देखो नीता अंबानी मुकेश अंबानी की बीवी है। अब अब आपको पता है मुकेश अंबानी इतना अमीर इंसान है, है ना, तो उसकी जो पत्नी है वो थोड़ी सी कार्यकर्ता वाला काम करती है, यानी कि कोई समाज कल्याण के लिए फिलेंथ्रोपी वाला काम करती है, तो अवार्ड इनको मिलते रहते हैं, अवार्ड इनको मिलते रहते हैं। अब बच्चों हम लोग बात करेंगे index reports and committee and survey and studies की, कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट जो है इंडेक्स रिपोर्ट्स आए हैं हमारे सामने, ठीक है। चलो right, is it clear to everyone? एक बार कंफर्म कर दो सबके सब की सबको क्लियर हो गया। एक बार कंफर्म कर दो सबके सब की सबको क्लियर हो गया, एक बार जल्दी से जल्दी, ठीक है, जल्दी से जल्दी, सबको क्लियर है? एक बार सबके सब बच्चे कंफर्म कर दो यार, सबको क्लियर हो गया? चलो बहुत शानदार, बहुत अच्छा है, ठीक है। क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। देखिए आप सोच रहे होंगे कि सर थोड़ा सा इस तरीके से पढ़ा रहे हैं क्यों, तो देखो ultimately this is the only way, we have less time, तो we have to little speeden up our way of teaching, right, and learning things. अब जैसे होता है ना कि आ, आ, जब आपके एग्जाम्स आते हैं, मेरे भी एग्जाम्स होते थे, तो हम लोग रात रात भर पढ़ते रहते थे, है ना, एकदम मतलब ऐसा लगता है एक सेकंड, एक पल, एक घंटा, एक मिनट, एक सेकंड, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, मानते हो ना। और एग्जैक्टली जो एग्जाम से पहले जो एक दो घंटे की पढ़ाई होती है, बच्चे नोट्स लेके या अपनी किताबें लेके एग्जाम सेंटर के बाहर खड़े होते हैं, तो वो एक दो पल चार पल की भी बहुत इंपॉर्टेंस होती है। आ, आप जितने भी बच्चे हैं जिनका एग्ज़ाम है, आई थिंक इसमें शायद थोड़े से बच्चे दूसरे भी होंगे, जैसे CAPF के, CDS के, एनडीए के भी बच्चे होंगे, If I am not wrong, ज़्यादातर ib के बच्चे होंगे। तो what best we can do it, ये मेरे दिमाग में आइडिया आया था जो मैं शायद uh, अभी मैं शेयर करता हूँ, आपको अच्छा लगेगा तो you can good to go, right, आप कर सकते हैं, राइट। इसमें आइडिया सिर्फ इतना है बच्चों, मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से जल्दी कि uh, ये जो अगले कितने दिन हो गए, ग्यारह तारीख होगी, ग्यारह तारीख होगी। अब ग्यारह और सत्रह को आपका एग्जाम है, तो ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ठीक है, मतलब पांच दिन हमारे पास है। कितने दिन है? पांच दिन है। अब इस पांच दिन में हमने कितने घंटे पढ़ना है? मुझे इतना पता है कि बच्चा बोलता तो है कि यार मैं इतने घंटे पढ़ लूंगा। कितने घंटे पढ़ लेगा कि बच्चा बोलेगा सर मैं तो ना, मैं आठ घंटे पढ़ लूंगा डेली, मैं नौ घंटे पढ़ लूंगा, दस घंटे पढ़ लूंगा। लेकिन मुझे ये पता है कि ये बच्चा इतना नहीं पढ़ पाता है। इतना पढ़ पाते हो आप लोग? अब ib का एग्जाम है पांच दिन बाद, कितने बच्चे हैं जिन्होंने आठ घंटा पढ़ना शुरू कर दिया है? आठ घंटा, मैं ये नहीं कह रहा कि क्लासेस लगा ली और मजा आ गया, ठीक है, क्लासेस लगा ली, नहीं, क्लासेस के साथ साथ आप कम से कम अपनी सेल्फ स्टडी के साथ साथ आठ घंटे पढ़ रहे हो, नौ घंटे पढ़ रहे हो। कोई है? जल्दी आंसर देना, जल्दी आंसर देना, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज है तो आपके काम की चीज होगी। प्लीज जल्दी आंसर दो, क्विकली क्विकली क्विकली। हाँ देखो, मैंने आज तक इतना नहीं पढ़ा, नहीं हो पाता, नहीं हो पाता ना, हाँ नहीं हो पाता। आ, चाहे बच्चा जो है जितना भी मोटिवेटेड हो, मुझे आंसर चाहिए पूरा का पूरा, सब सबसे आंसर चाहिए। देखो कोई भी हटेगा नहीं, जो हटेगा वो फिर मुश्किल में पड़ेगा, अपना नुकसान करेगा, ठीक है। कोई कोई मैं देख रहा हूं जितने भी कमेंट्स है ना, वो सब यही कह रहे हैं no sir no sir no sir. पर आपका तो एग्जाम है, आपका कितना एग्जाम है? आपका तो सत्रह को एग्जाम है, सेवनटीन को आपका एग्जाम है, यानी कि you have five days left. अब ये पांच दिन में हम कम से कम अपना टारगेट लेके चलें कि डेली हमने आ, आ, पूरे पांच दिन में पचास घंटे पढ़ने हैं, फिफ्टी आवर्स पढ़ना है, समझे? मतलब क्वांटिटेटिवली चलते हैं, कम से कम एक दिन में, मतलब एक दिन का मतलब लगा के चलो दस घंटे हमने पढ़ना है, ठीक है, टेन आवर्स पढ़ना है, मतलब टेन आवर्स का मतलब दस घंटे हमने सेटिंग देनी है, समझे कि नहीं समझे? राइट, सेटिंग देनी है। अब ये दस घंटे कैसे आप पढ़ सकते हैं? देखो दस घंटे मैं भी पढ़ता था, बारह घंटे भी पढ़ता था और लाइब्रेरी चौबीस घंटे के भी ज्वाइन कर रखी थी, राइट। अब इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह आती है कि शुरुआत में तो बहुत सही चलता है, दो तीन चार घंटे तो आराम से काम कट जाता है, लेकिन उसके बाद प्रॉब्लम आती है कि जब पढ़ भी रहे होते हैं तब भी दिमाग में घुस नहीं रहा होता है। उस वक्त आपको जो है ऐसे स्ट्रैटेजी अपनानी है कि पचपन मिनट या पचास मिनट आपने पढ़ाई की, दस मिनट आपने क्या किया, मेडिटेशन किया, टेन मिनट्स, टेन मिनट्स आपने मेडिटेशन किया, या फिर आंखें बंद कर ली और चुपचाप बैठ गए, या थोड़ा सा दस मिनट के लिए लेट गए, कुर्सी से उठ के लेट गए। ये आपको करना चाहिए।
थिंकिंग रात को मिडनाइट, मैं कल रात को ये सोच रहा था कि आपकी जो लिमिट है ना उसको बियॉन्ड करना है, उसको तोड़ना है। तो उसके लिए मैं चाह रहा था कि आ, मैं एक ग्रुप बनाऊं बच्चों का जिनका अब एग्जाम है सत्रह तारीख को। उस ग्रुप में मैं क्या करूंगा, उस ग्रुप के अंदर मैं क्या करूंगा, उस ग्रुप के अंदर मैं बच्चों को, अभी मैंने आपको बोल दिया, अब आप मुझे क्या करेंगे, आप मुझे मैसेज करेंगे sir we are ready to study for ten hours, right. उस ग्रुप के अंदर हम लोग क्या करेंगे ना, उस ग्रुप के अंदर मैं एक स्टडी प्लान आपके साथ शेयर करूंगा कि सुबह इतने बजे उठना है, उसके बाद इतना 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 ऐसे ऐसे करना है। तो उससे क्या होगा, दस घंटे का हम लोग एफिशिएंसी निकालेंगे और उसके बाद जो है दस घंटे का एफिशिएंसी निकालेंगे और उस ग्रुप के अंदर ही हम लोग एक दूसरे को रिस्पॉन्सिबल होंगे आंसर देने के लिए। यानी कि मान लीजिए यहां पे इस ग्रुप में बीस बच्चे हैं सपोज, तो बीस बच्चों में से अगर बीस बच्चों का रिप्लाई आएगा कि किस किस ने अपने टारगेट पूरे किए, ठीक है, किस किस ने टारगेट पूरे किए, तो उसमें से दो बच्चा बोलेगा कि नहीं सर मेरा तो नहीं हो, उसको खुद ही फील होगी बेइज्जती और वो खुद ही बोलेगा कि मेरा क्यों सिलेक्शन हो। आप सोचिए ना, आप वो बच्चा खुद ही बोलेगा कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यार मैंने अपने टारगेट पूरे नहीं किए, मेरे से जो बाकी अट्ठारह बच्चे थे उन्होंने पूरे टारगेट दस घंटा पढ़ा, लेकिन मैं अभी नहीं पढ़ पा रहा हूं, तो उसको खुद ही समझ आएगा कि उसका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी प्रैक्टिस हो सकती है जो हम लोग कर सकते हैं। But if you all agree with this तो I can make a group. वो ग्रुप कुछ नहीं है, वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे आप मुझे अभी जो है यहां पे टेलीग्राम चैनल पे ही, इसी पे आप मुझे पर्सनल मैसेज कर लीजिए, पर्सनल मैसेज, फिर मैं इसी पर्सनल मैसेज में आपको एक लिंक शेयर करूंगा, उससे आपका बन जाएगा ग्रुप। उसमें पहली बात तो आपका नाम सामने आ जाएंगे कि ये सारे बच्चे नाम हैं, और मैं आपको एक स्टडी प्लान बता दूंगा कि आपको इतना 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 पढ़ना है, ठीक है। वो नहीं बताऊंगा कि पढ़ना क्या है, ठीक है, वो तो आपको पता है, क्योंकि कई बच्चे बोलेंगे सर मेरा मैथ्स वीक है, मैं मैथ्स पढ़ना चाहता हूँ। कई बोलेगा सर मेरा ना करंट अफेयर वीक है, मैं करंट अफेयर पढ़ूंगा। वो आपके ऊपर है, लेकिन मैं आपको स्टडी प्लान दूंगा, उसमें स्लॉट्स बनाऊंगा, उस स्लॉट्स में आपको जो है अपने पास टिक मार्क करते रहना है, और रात को जो है आपको एक अकाउंटेबिलिटी वाला जो आपका मैसेज होना चाहिए कि हाँ सर ये इस तरीके से। आई थिंक जब मैं पढ़ाई कर रहा था तो this was something that was I was missing. ये चीज़ जो थी आ, मेरे लिए मिसिंग थी, जो मैं आपके लिए शायद कर सकता हूं अगर आप आते हैं तो, ठीक है, राइट। तो इस तरीके से यार छोड़ो रिजल्ट रिजल्ट छोड़ो कि भाई सर सिलेक्ट होगा कि नहीं, छोड़ो रिजल्ट, कुछ रिजल्ट से कुछ नहीं है, प्रोसेस पे ध्यान दो। अगर कोई बच्चा मेहनत कर रहा है, डेली मेहनत कर रहा है, उसका रिजल्ट क्यों नहीं आएगा आप मुझे बताना।
समझ गए आप लोग? तो ये रिजल्ट की बात बाद में देखना, पहले अपना कम से कम पांच दिनों में पचास घंटे पढ़ाई करो। पांच दिनों में पचास घंटे जिस बच्चे ने लगा लिए तो वो क्यों नहीं आगे निकलेगा? आप बताओ। जो बच्चा एक दिन में दस घंटे पढ़ता है, दूसरे दिन कुछ नहीं पढ़ता, उससे तो आप आगे निकलोगे। जो बच्चा चार घंटे पढ़ता है उससे आगे निकलोगे। जो बच्चा नौ घंटे पढ़ रहा है उससे आगे निकल जाओगे। तो बस सिंपल सी मैथ्स है, सिंपल सी मैथ्स है जीतने के लिए, ठीक है। खुद ही आप अंदर से फील कर लोगे कि सर मेरा हो सकता है, अंदर से फील करोगे, ठीक है। चलो ये मैंने आपके लिए करना है, जो आप अगर आ, आते हो मैसेज करते हो, I good to go help you out, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं global hunger index 2023। Global hunger index 2023 के अंदर हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं बच्चों। ये हंगर इंडेक्स में भारत का रैंक है, ये आप याद रख लीजिए। कितना है? 111 रैंक है। कितना रैंक है? 111 रैंक है, ठीक है। इतना आपको लर्न कर लेना है। भारत जो है वो सीरियस लेवल ऑफ हंगर के अंदर है। सीरियस लेवल ऑफ हंगर का मतलब क्या है? भूख की गंभीर स्तर, भूख का जो गंभीर स्तर है वो भारत के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा भारत जो है वो पाकिस्तान से भी पीछे आता है, यानी कि पाकिस्तान से ज्यादा हमारे देश में भुखमरी है। सोचो, बांग्लादेश से भी पीछे आता है, नेपाल से भी पीछे आता है, श्रीलंका से भी पीछे आता है। तो ये बड़ी अचंभे वाली बात है, मुझे समझ नहीं आता ये इंडेक्स कौन से कौन बनाते हैं, राइट। चलिए अब लोएस्ट हंगर कहाँ पे है, मतलब कि कहाँ पे सबसे कम जो है भूखमरी है, कहाँ पे सबसे कम लोग भूखे रहते हैं। तो सबसे ज्यादा, सबसे पहला जो है देश वो है बेलारूस। बेलारूस में सबसे कम हंग, हंगर है, मतलब भूख है। उसके बाद बोस्निया है, उसके बाद हेजरगोविनिया है, चाइल है और चाइना है। तो आपने पहला दूसरा लर्न कर लेना है कि बोस्निया पहला है बेलारूस एंड दूसरा है बोस्निया। यहाँ पे आपको सबसे कम जो है वो हंगर दिखेगी, सबसे कम जो है वो हंगर दिखेगी, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है बच्चों बच्चों बच्चे बोल रहे हैं सर सिर्फ ib के लिए नहीं, आपका जो भी एग्जाम है वो आप कर सकते हैं, लेकिन दस घंटे तो कम से कम पांच दिन के लिए पढ़ना है। जो भी एग्जाम है आपका आप कर सकते हैं, ठीक है। Okay, now global hunger index की बात करें तो यहाँ पे बच्चों चार इंडिकेटर्स होते हैं और ये इंपॉर्टेंट है हमारे हर एग्जाम के लिए। पूछा जा सकता है कि चार इंडिकेटर्स कौन कौन से हैं। वहां पे चार ऑप्शन होंगे, उसमें से एक ऑप्शन गलत चूज करना है। एक है अंडर नरिशमेंट, ठीक है, दूसरा है चाइल्ड स्टंटिंग, तीसरा है child wasting and child mortality, यानी कि अल्प पोषण, अल्प पोषण हो गया। फिर दूसरा है बाल स्टंटिंग, चाइल्ड वेस्टिंग एंड मृत्यु दर, यानी कि आ, कितने बच्चे डेथ हो जाती है, कितने बच्चों की डेथ हो जाती है, ठीक है। अब देखिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जिस भी देश का जीरो स्कोर है, इसका मतलब है उस देश के अंदर क्या है, नो हंगर है। उस देश के अंदर क्या है, नो हंगर है, ठीक है। ये बेस्ट स्कोर होता है। और जिस देश में सौ नंबर है तो उस देश में सबसे ज़्यादा हंगर है, मतलब वो वर्स्ट कैटेगरी में आता है, राइट। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं national space day. National space day जो है वो मनाया जाता है सरकार के द्वारा, डिक्लेयर कर दिया है ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त। ये इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त याद रखिएगा, ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त हर साल जो है नेशनल स्पेस डे मनाया जाएगा। क्यों मनाया जाएगा बच्चों बताओ, जल्दी बताओ। क्योंकि हमारे को सक्सेस मिली थी, सफलता मिली थी चंद्रयान थ्री के मिशन में। चंद्रयान थ्री का जो मिशन था जहां पे हमने साउथ पोल में सॉफ्ट लैंडिंग की थी, उसमें हमें सफलता मिली और हमने जो अपना विक्रम लैंडर था, हमने जो अपना विक्रम लैंडर था और प्रज्ञान रोवर था, उसको जो हमारा सरफेस है, सरफेस है उसके साउथ में हमने उतारा था बहुत अच्छे से, राइट। तो आप याद रख लीजिए ट्वेंटी थर्ड अगस्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बच्चों और देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इंपैक्ट ऑफ डिजास्टर। एक रिपोर्ट है, रिपोर्ट क्या कह रही है, ये किसकी रिपोर्ट है? Impact of disasters on agriculture and food security, ठीक है। ये रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट किसने रिलीज की, ये इंपॉर्टेंट है। इस रिपोर्ट में क्या है दिया हुआ वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस उसमें यही दिया होगा कि भाई डिजास्टर की वजह से, आपदाओं की वजह से, जैसे बाढ़ आ गई, यानी कि चक्रवात आ गए, you know cyclones आ गए, ठीक है, बादल बादल फट गया, उस डिजास्टर्स की वजह से कितने लोगों की जान गई है, कितना ज़्यादा हमें नुकसान हुआ है। तो ये रिपोर्ट किसने दी है बच्चों? एफ ए ओ ने दी है, एफ ए ओ ने दिया है, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन ने दी है। That's it, that's it. इसमें याद रख लो, बस इतना लर्न कर लो कि इसमें लिखा हुआ है कि एशिया जो है उसने सबसे ज्यादा जो है नुकसान झेला है इस आ, इन चीजों से। किससे? बाढ़ से, आपदा से, जितनी भी आपदाएं होती है, अर्थक्वेक आ गया है ना, वोल्केनो आ गया, साइक्लोन्स आ गए, तो उससे जितना भी नुकसान हुआ है वो एशिया जो है सबसे ज्यादा उसने झेला है। एशिया ने सबसे ज्यादा नुकसान झेला है, एशिया ने सबसे ज्यादा नुकसान झेला है। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बेटा ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023। ग्लोबल रिमोट वर्क दो, इंडेक्स 2023, जिसमें क्या बोला गया है कि भाई जो रिमोट काम करते हैं, यानी कि वर्क फ्रॉम होम करते हैं, यानी कि आप जो है, जैसे मैं आपको घर से पढ़ाऊं तो वो वर्क फ्रॉम होम हो गया, अगर मैं ऑफिस से पढ़ाऊं तो आपका वर्क फ्रॉम मेरा क्या हो गया, वर्क फ्रॉम ऑफिस हो गया, ठीक है। अब ये जो रिपोर्ट है बच्चों, रिमोट है, रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 है, इसमें क्या हुआ है कि भारत का जो रैंक है वो सिक्सटी फोर्थ रैंक है आउट ऑफ 108 कंट्रीज में, सिक्सटी फोर्थ रैंक आउट ऑफ 108 कंट्रीज से आ, ये बोला गया है, ठीक है, दैट्स इट. इसमें आ, जो पहली कंट्री है वो याद रख लीजिए डेनमार्क है। जो डेनमार्क है वो फर्स्ट कंट्री है जो कि सबसे टॉप में है इस इंडेक्स में। बस इतना लर्न करना है। कौन सा इंडेक्स है? ये इंडेक्स है बेटा global remote work index, global remote work index है। डेनमार्क सबसे ऊपर है, ठीक है, डेनमार्क सबसे ऊपर है, राइट। चलो अब आगे चलते हैं बच्चों और देखते हैं India's first rapid rail service. Bharat का पहला रैपिड रेल सर्विस जो है वो इनॉग्रेट किया गया है ठीक है, इसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया है, इसीलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया है। अब ये रैपिड रेल सर्विस कहाँ से कहाँ तक है, देखो ये है बेसिकली दिल्ली गाजियाबाद मेरठ का ये कॉरिडोर बनेगा, दिल्ली गाजियाबाद मेरठ का कॉरिडोर बनेगा। एंड इसके अलावा जो है नमो भारत रैपिड एक्स ट्रेन भी जो है वो शुरू की गई है, जिस जो कि साहिबाबाद से लेके दुहाई डिपो तक है। तो इस तरीके से चीज़ें हैं, राइट। चलो इसको देख लेते हैं। ग्रीन वॉर रूम क्या है? ग्रीन वॉर रूम जो है ये दिल्ली गवर्नमेंट का इनिशिएटिव था। वैसे स्टेट जो current affairs होते हैं वो इतने आते नहीं है, बट ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था दिल्ली सरकार का कि दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या किया है, लॉन्च किया है ये ग्रीन वॉर रूम। इस ग्रीन वॉर रूम में क्या आपको देखने को मिलेगा, मतलब कि जो एयर पॉल्यूशन है, जो एयर पॉल्यूशन है उसको बेसिकली उसको उसके साथ लड़ने के लिए, उसको कम करने के लिए बेसिकली ये वॉर रूम तैयार किया गया है, जो कि एक तरीके से एक तरीके से एक प्लेटफॉर्म है। क्या है? एक प्लेटफॉर्म है, यानी कि एक वेबसाइट है जहां से आ, सारे के सारे सरकारी जो विभाग होंगे दिल्ली के वो जुड़े होंगे। तो अब क्या है, जैसे कोई भी एक्शन लेना है तो सारे विभाग अगर जुड़े होंगे तो एक्शन बहुत तेजी से लिया जा सकता है। एक्शन कैसे लिया जा सकता है? बहुत तेजी से लिया जा सकता है। तो इसीलिए ग्रीन वॉर रूम कुछ इस तरीके का ही इनिशिएटिव था कि to combat the air pollution, ये आप याद रख लीजिएगा, to combat the air pollution, ये आपने लर्न कर लेना है, ठीक है। चलो, green war room to combat the air pollution. Next हम लोग बात करते हैं बच्चों उम्मीद। उम्मीद क्या है? उम्मीद के आपको फुल फॉर्म याद होनी चाहिए, उम्मीद का आपको फुल फॉर्म याद होना चाहिए। यस, हाँ जी बिल्कुल। Understand, motivate, manage, empathise and empower and develop. ये बेसिकली गाइडलाइंस है। गाइडलाइंस किसकी है? जो एनसीईआरटी ने प्रिपेयर की है। एनसीईआरटी ने प्रिपेयर की है, ठीक है। आ, किसके लिए प्रिपेयर की है? बच्चों के लिए प्रिपेयर किया है। हमेशा मैं कहता हूँ ना, एनसीईआरटी की किताबें पढ़ो, एनसीईआरटी की किताबें पढ़ो। तो एनसीईआरटी की किताबें मतलब एनसीईआरटी ने वो किताबें तैयार की हैं। अब उसमें कुछ गाइडलाइंस हैं, उन किताबों के अंदर कुछ गाइडलाइंस हैं ताकि उन उसके अंदर जो है अंडरस्टैंड, मोटिवेट, ये मैनेज, एम्फथाइज, पावर, डेवलप, ये सारी चीज़ें जो है वो करी जा सके, ठीक है। जैसे केसेस बहुत सारे आते हैं सेल्फ हार्म के। सेल्फ हार्म के मतलब क्या कि आ, जैसे बच्चे होते हैं ना, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं कई बार। जैसे फॉर एग्जांपल फिजिकल नुकसान पहुंचाते हैं। कई बच्चे जो हैं जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते स्कूल्स में, तो वो क्या करते हैं, अपने आप को परेशान करते हैं, है ना। फिजिकली अपने आप को शायद मारते पीटते भी होंगे शायद। इन केसेस आ, कुछ ऐसे केसेस आते हैं। कई बच्चे ऐसे भी होते हैं जो बहुत प्रेशर ले लेते हैं और सुसाइड कर लेते हैं। सेल्फ हार्म का मतलब ये भी होता है। कई बच्चे होते हैं जो मेंटली बहुत डिस्टर्ब हो जाते हैं, सोचते हैं हमसे तो हो ही नहीं पाएगा। तो ऐसे बच्चों के लिए, इनफैक्ट सभी बच्चों के लिए ये उम्मीद एक इनिशिएटिव है, इस एनसीईआरटी का इनिशिएटिव है जहाँ पे कुछ गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई है कि इस तरीके से बच्चों को फॉलो करनी चाहिए सो that उनको ये सब स्टेज ना आए जहां पे वो खुद को नुकसान पहुंचाए, जहां पे वो खुद को नुकसान पहुंचाए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आपके सामने है scheme for residential education. Scheme for residential education for students in high schools in the targeted area, right. कि भैया जो बच्चे हैं, बच्चों के लिए बेसिकली स्कूल में ही हॉस्टल होगा, स्कूल का ही हॉस्टल होगा, और वो स्कूल का हॉस्टल जो होगा वो कहाँ पे होगा, बेसिकली कुछ टारगेटेड एरिया में। इस तरीके से ये स्कीम को लॉन्च किया गया है। श्रेष्ठा हम लोग बात करते हैं, इस स्कीम का नाम क्या है, श्रेष्ठा स्कीम है। तो ये नई स्कीम है जो सरकार ने लॉन्च की है, Shreshtha scheme, residential education for students in high school in targeted area, ताकि जो बच्चे एससी कैटेगरी के हैं, जो बच्चे एससी कैटेगरी के हैं, लड़के और लड़कियां शेड्यूल कास्ट कैटेगरी के हैं, उनको जो है private residential schools in the country में जगह मिलेगी। उनको क्या मिलेगी, सीट मिलेगी। प्राइवेट रेसिडेंशियल स्कूल्स के अंदर जो है, जो भी बेस्ट प्राइवेट स्कूल रेसिडेंशियल है उसमें उनको जो है सीट मिल जाएगी, right. Selection of the schools कैसे होगा, best performing CBSE based private residential schools होंगे, जिसमें 75% जो है पास परसेंटेज होगी क्लास ट्वेल्थ की, और twelfth for the last three years are selected by the committee for admission in this. तो आपको सिंपल इतना सवाल पूछा जाएगा कि ये जो श्रेष्ठा स्कीम है ये किसके लिए है, बताओ। ये जो स्कीम है ये किसके लिए है, ये उन बच्चों के लिए है जो कि एससी कैटेगरी के बच्चे हैं, बॉयज एंड गर्ल्स, जो कि बहुत ही अच्छे हैं पढ़ने लिखने में। उनको कहाँ पे सीट मिलेगी, प्राइवेट स्कूल्स के अंदर सीट मिलेगी, प्राइवेट स्कूल्स के अंदर सीट मिलेगी जहां पे रेसिडेंशियल प्रोग्राम्स भी होते हैं, यानी कि वहां पे बच्चे जो हैं हॉस्टल्स में रहेंगे और अपना पढ़ाई लिखाई वाला काम भी करते रहेंगे, ठीक है। ये क्लियर हो गया। चलो <coughs> आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। Four years after India walked out of the regional comprehensive economic partnership agreement, Sri Lanka and Bangladesh are now considering their chances of membership in 15 nation trading bloc. इसका मतलब क्या हुआ, देखो आरसीईपी है, ये जो है ये एक बेसिकली एक ग्रुप है आरसीईपी, इसका फुल फॉर्म क्या है, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। ये जो ग्रुप है बच्चों, इस ग्रुप के अंदर भारत तो अब आउट हो चुका है, इंडिया तो अब आउट हो चुका है, ठीक है, लेकिन इंडिया आउट हो चुका है, लेकिन अब इंडिया के जाने के बाद श्रीलंका एंड बांग्लादेश सोच रहा है कि हम लोग को इस ट्रेडिंग ब्लॉक में, यानी कि ये जो ग्रुप है इसमें जो कंट्रीज है वो ट्रेड करने के लिए आती है कि और बेहतर जो है इनके बीच में ट्रेडिंग हो पाए। तो ट्रेड करने के लिए ये जो कंट्रीज हैं, पंद्रह कंट्रीज हैं, इसमें चाह रहा है श्रीलंका और बांग्लादेश के हमारा एंट्री हो जाए, इसमें चाह रहा है श्रीलंका और बांग्लादेश की हमारी एंट्री हो जाए। अब बच्चों आरसीईपी का मतलब क्या है, आरसीईपी का मतलब क्या है, एक RCEP is economic agreement between ASEAN members and free trade partners, ठीक है यार, ये uh, आप देख लीजिएगा, ये ib के लिए तो इतना खास इंपॉर्टेंट है नहीं। चार मेंबर्स, पंद्रह मेंबर्स हैं, ये पंद्रह members, India is not the member of RCPE, ये आप लर्न कर लीजिएगा, बात खत्म, बस इतना आपको करना है। एक्सरसाइज संप्रीति इलेवेंथ है एक्सरसाइज, ये हम लोग देख लेते हैं, ये एक्सरसाइज को अच्छे से पढ़ लेते हैं। एक्सरसाइज संप्रीति इलेवेंथ। अब इंडिया और बांग्लादेश ने ये शुरू की है एक्सरसाइज। ये कौन सी एक्सरसाइज है? एडिशन इलेवेंथ एडिशन है, और ये किसके बीच में है? इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में है। कहाँ पे ये हो रही है? उमरोई के अंदर हो रही है, जो कि मेघालय के अंदर है, ठीक है। बस आपने इतना लर्न करना है, ठीक है। आगे चलते हैं। सबसे पहले ये जो एक्सरसाइज हुई थी ये असम जोरहट में हुई थी 2009 में, ठीक है। और अब जो है इसका ग्यारहवां एडिशन है जो उमरोई मेघालय में हुआ है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बच्चों एलसीए तेजस के बारे में, ट्विन सीटर के बारे में। ये मैंने कल शाम को भी सेशन में ट्विन सीटर एलसीए की बात की थी, तो उस टाइम आप पढ़ सकते हैं, राइट। ओके, now operation Ajay की बात करते हैं। तो ऑपरेशन अजय क्या है? ऑपरेशन अजय है जो सिटीजन्स कहाँ पे थे? इजराइल और पैलेस्टीन में थे। भारत के जो सिटीजन्स थे इजराइल एंड पैलेस्टीन में, उन सिटीजन्स को you know एकदम सेफ तरीके से वापस लेकर आना आ, का काम जो था वो ऑपरेशन अजय का था, राइट। इंडियन इंडियन जो एयरक्राफ्ट्स हमारे जो गए थे, जैसे कि इंडियन नेवी शिप्स भी जो है वो भी आ, उसको भी सर्विस में उतारा गया था कि ये भी शिप जो है इसका भी इस्तेमाल किया जाएगा। और 18,000 जो थे इंडियंस को इजराइल से निकाला गया, और जो पैलेस्टीन में थे वो लगभग 16 थे, ठीक है। तो 18,000 इंडियंस इजराइल में और 16 कितने कहाँ पे थे? पैलेस्टीन में थे। It is just as rescue operation, it is an rescue operation, यानी कि लोगों को बाहर निकालना, इनको बचाना और लेकर आना अपने देश में, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं और देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है। यार्ड 12709, यार्ड 12709 जो है, नाइन नहीं सिक्स, ठीक है, नाइन नहीं, इट इज सिक्स, ठीक है। यार्ड 12706 जो है ये प्रोजेक्ट थर्ड प्रोजेक्ट ऑफ 15 बी है, मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, ये डिलीवर किया इंडियन नेवी को। नाउ इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको कल की क्लासेस में भी आपको कुछ बताई थी चीज़ें, जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे कि सी टू नाइन्टी फाइव है ना, वो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, ठीक है। तो कुछ ऐसे जो ये जो फुल फॉर्म ये जो होती है ना चीज़ें, इसमें पूछा जा सकता है ये एग्जैक्टली है क्या, है ना, ये है क्या चीज़ें, राइट। तो इसमें आप याद रख लीजिए यार 12706 जो है ये है क्या। सो ये है बेसिकली इम्फाल, ये क्या है? मिसाइल डिस्ट्रॉयर है। मिसाइल डिस्ट्रॉयर जो है वो है इम्फाल, ठीक है। और इसको जो है बनाया गया है एमडीएल के द्वारा, Mazagon dock ship builders limited के द्वारा। बस इतना आपको लर्न करना है। और इसके अलावा याद रखिए प्रोजेक्ट 15B क्या है, Visakhapatnam class latest destroyer design जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन है नेवी के लिए, ठीक है। चलो आगे देखते हैं हरिमाऊ शक्ति के बारे में। कौन सी शक्ति है? हरिमाऊ शक्ति। हरिमाऊ शक्ति 2023 एक्सरसाइज है। ये एक बायलैटरल एक्सरसाइज है, यानी कि दो देश जो है यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं। किसके बीच में होती है? इंडिया एंड मलेशिया के बीच में होती है। और इसको जो एक्सरसाइज को किया गया है इस बार वो उमरोई कैंटोनमेंट मेघालय में किया गया है। उमरोई कैंटोनमेंट मेघालय में किया गया है। इससे ज़्यादा इसमें ज़रूरत नहीं है पढ़ने की। इसमें एक चीज़ पढ़ने वाली ज़रूर है कि लास्ट एडिशन जो हरिमाऊ शक्ति हुआ था वो लास्ट एडिशन कहाँ पे हुआ था? वो एडिशन हुआ था पुलई कुलांग मलेशिया के अंदर हुआ था। कहाँ पे हुआ था? पुलई कुलांग मलेशिया के अंदर हुआ था। पुलई कुलांग मलेशिया के अंदर। क्लियर हो गया? इतना क्लियर है सबको? एक बार कंफर्म कर दो। Is it clear to everyone? Just confirm me. Is it clear to everyone? Just confirm me. ठीक है, okay okay done, very good. चलो तो आप याद रख लीजिएगा हरिमाऊ शक्ति जो है इस बार कहाँ हो रही है? मेघालय उमरोई कैंटोनमेंट में, ठीक है। लास्ट लेटेस्ट एडिशन जो है इसका यहाँ पे हुआ है। लास्ट एडिशन कहाँ पे हुआ था? आपका मलेशिया के अंदर ही हुआ था। और ये मलेशिया और इंडिया आर्मी के बीच में होती है एक्सरसाइज, ठीक है। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं वर्टिकल विंड टनल। अब इस वर्टिकल विंड टनल में क्या है, ये basically special forces and combat free fallers के लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रेनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बनाया गया है। जो स्पेशल फोर्सेस होती है ना, और जो हमारे कॉम्बैट सोल्जर्स होते हैं जो युद्ध करते हैं, ऑपरेशंस में जाते हैं, उनके लिए ये इस तरीके का वर्टिकल विंड टनल बनाया है, ताकि उनको एक एक्सपीरियंस देने के लिए कि जब वो मतलब ऊपर से नीचे जब आते हैं तो एक अलग ही एक्सपीरियंस होता है ना, उसी का सिमिलर सिमिलर एक्सपीरियंस आपको इस वर्टिकल विंड टनल में मिलेगा। वर्टिकल देखो इस तरीके से बंदा जो है वो झूलता रहेगा, इट इज़ जस्ट लाइक कि वो एक्सपीरियंस वही करेगा जो होता है, ठीक है। जब ऊपर से नीचे आते हैं तो वो जो एक्सपीरियंस होता है, इतनी हवा आ रही होती है और आप झूल रहे होते हो, वैसे एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे वर्टिकल विंड टनल में किया जा रहा है, ठीक है। ये अच्छी चीज़ है ट्रेनिंग जो है सोल्जर्स को देने के लिए, it is a good step. तो ये जो है यह army special forces training school के अंदर टनल लगाया गया है। जो army special forces training school कहाँ पे? बकलो हिमाचल प्रदेश में। क्या? बकलो हिमाचल प्रदेश के अंदर है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं काजिंद एक्सरसाइज। काजिंद एक्सरसाइज नाम से ही समझ आ रहा होगा, 2023 की एक्सरसाइज है। ये किसके बीच में है? आ, इंडिया एंड कजाकिस्तान के बीच में। काजिंद किसके बीच में बच्चों? इंडिया एंड कजाकिस्तान के बीच में ये एक्सरसाइज है। इसका कौन सा एडिशन है ये भी आपको लर्न करना है। सेवेंथ एडिशन है, सेवेंथ एडिशन है ये एक्सरसाइज का। ठीक है, और इस एक्सरसाइज को लास्ट टाइम कंडक्ट जो सॉरी इस टाइम जो कंडक्ट किया गया है वो ओटर कजाकिस्तान में है, यानी कि इस बार इस एक्सरसाइज को ओटर कजाकिस्तान के अंदर कंडक्ट किया गया है, ये आपको लर्न करना है। काजिंद एक्सरसाइज एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, नंबर वन कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में है, सेवेंथ एडिशन है और कहां पे कंडक्ट किया गया है? ओटर कजाकिस्तान के अंदर कंडक्ट किया गया है, ओटर कजाकिस्तान के अंदर कंडक्ट किया गया है, राइट। चलो उसके बाद, ठीक है, ओके, ठीक है। अब देखिए इस एक्सरसाइज के बारे में एक दो पॉइंट्स है जो हमें लर्न करने वाले हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये जो जॉइंट एक्सरसाइज थी जो मैंने आपको पहले बताया, काजिंद एक्सरसाइज जो ओटर कजाकिस्तान के अंदर है कंडक्ट किया गया है, इस एक्सरसाइज का जॉइंट एक्सरसाइज ये 2016 में शुरू हुई थी। ये 2016 में इस एक्सरसाइज को शुरू किया गया था और 2016 में इस एक्सरसाइज का जो नाम था वो था प्रबल दोस्तक। क्या नाम था? प्रबल दोस्तक इसका नाम था। 2016 में जो एक्सरसाइज शुरू की गई थी, इस एक्सरसाइज का जो नाम था वो था प्रबल दोस्तक नाम था। फिर आफ्टर सेकंड एडिशन, मतलब दूसरे एडिशन के बाद जो है इस एक्सरसाइज का नाम जो है चेंज करके एक्सरसाइज काजिंद कर दिया गया। क्या कर दिया गया? एक्सरसाइज काजिंद कर दिया गया। क्या कर दिया गया? एक्सरसाइज काजिंद जो है इसका नाम बदल के एक्सरसाइज काजिंद कर दिया गया। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं ईस्ट टेक 2023। ईस्ट टेक 2023 यानी कि जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी को शोकेस करने के लिए एक बहुत बड़ा जो है इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया ईस्ट में। हमारा जो ईस्टर्न पार्ट है इंडिया का, यानी कि ईस्टर्न पार्ट कौन सा है आपका? गुवाहाटी, जहां पे आप देखते हैं गुवाहाटी जो है वहां पे इसको जो है कंडक्ट किया जा रहा है। ये फर्स्ट एवर मेगा इवेंट है जहां पे लेटेस्ट डिफेंस टेक्नोलॉजीज जो है उनको दिखाया जाएगा, लेटेस्ट डिफेंस टेक्नोलॉजीज उनको दिखाया जाएगा। तो ये ज्वाइंट एफर्ट है Indian army and ministry of commerce and industries का, ठीक है, ऑफ गवर्नमेंट ऑफ असम का। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं चक्रवात 2023। चक्रवात 2023 एक कौन सी एक्सरसाइज है? ये basically humanitarian assistance and disaster relief exercise है। इसका मतलब क्या हुआ?
कि जैसे मान लीजिए बहुत बड़ी आपदाएँ आ जाती है ना कोस्टल एरियाज में, कौन सी आपदाएँ, जैसे सबसे बड़ी आपदा तो साइक्लोन्स आते हैं, तो साइक्लोन हिट करते हैं और लाखों लोगों को डिस्प्लेस करना पड़ता है या लाखों लोगों को परेशानी होती है, है ना, लाखों लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना पड़ता है। उस वक्त एक बहुत ज़बरदस्त कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन चाहिए एजेंसीज के बीच में, संस्थाओं के बीच में, तब जाके वो लाखों लोगों को एक जगह से दूसरी जगह बचाया जा सकता है, है कि नहीं। तो उसकी पहले से ही प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, पॉइंट है, है ना। तो उसी प्रैक्टिस को करने के लिए ये चक्रवात जो है एक्सरसाइज कंडक्ट करी जाती है। और ये कहाँ पे कंडक्ट की गई है? गोवा के अंदर कंडक्ट की गई है। कहाँ पे कंडक्ट की गई है? गोवा के अंदर। इसमें आपको मैं बता दूँ कि ये कंडक्ट की जाती है इंडियन नेवी के, आर्मी के द्वारा भी। एक टाइम पे आर्मी करती है, फिर उसके बाद नेवी करती है, फिर उसके बाद एयरफोर्स करती है, रोटेशन वाइज। और 2016 से ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जा रही है। अब इस एक्सरसाइज के अंदर ना हर कोई पार्टिसिपेट करता है, जैसे आर्मी नेवी एयरफोर्स तो पार्टिसिपेट करेगी, इसके अलावा आपके एनजीओज पार्टिसिपेट करते हैं, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन पार्टिसिपेट करते हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस पार्टिसिपेट करती है, हर कोई पार्टिसिपेट करता है इस एक्सरसाइज के अंदर। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सागर मैत्री मिशन। सागर मैत्री मिशन फोर जो है ये क्या है? ये बेसिकली एक आ, कौन सा मिशन है यार, मैं खुद भूल गया। <clears throat> देखो, आईएनएस सागर धावनी एक ओशनोग्राफिक रिसर्च वेसल है, naval physical and oceanography laboratory की of this two month long Sagar Maitri mission for from south jetty this. अच्छा, ये मिशन जो है वो लॉन्च किया गया किसके द्वारा? आपकी जो नेवी है, इंडियन नेवी है, उसके द्वारा ये मिशन लॉन्च किया गया है। नेवी का ये मिशन है सागर मैत्री मिशन फोर, सागर मैत्री मिशन फोर। और जो ओशन है, इतने बड़े बड़े हमारे, इतने बड़े बड़े इंडियन ओशन है, उसको उसके अंदर जो है रिसर्च करने के लिए जो है राइट आ, ये मिशन है, उसके अंदर थोड़ा बहुत रिसर्च करना चाहते हैं, तो इसीलिए ये सागर मैत्री मिशन फोर है। सागर मैत्री मिशन जो है वो फोर है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और इसके अंदर कुछ खास तो मुझे लग नहीं रहा। आ, हाँ, ये एक्सरसाइज देख लेते हैं, Cambrian petrol competition 2023, Cambrian petrol competition 2023। इसके अंदर, इस कंपटीशन के अंदर गोरखा राइफल ने पार्टिसिपेट किया। किसने? गोरखा राइफल ने पार्टिसिपेट किया और गोरखा राइफल को मिल गया गोल्ड मेडल। कहाँ पे गोल्ड मेडल मिल गया? या ये बेसिकली एक इंटरनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज होती है जो कि होस्ट की गई है वेल्स यूके के अंदर। कहाँ पे? वेल्स शहर है यूके का, वहाँ पे इसको होस्ट किया गया है। तो गोरखा राइफल को मिल गया है आ, आपका गोल्ड मेडल इस एक्सरसाइज के अंदर, जो कि एक इंटरनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज होती है।
विश्व की बहुत बड़ी बड़ी सेनाएँ जो है वो पार्टिसिपेट करती है और अपने गुरखास को मिल गया गोल्ड मेडल। अब ये जो कैम्ब्रियन पेट्रोल एक्सरसाइज है बाय यूके आर्मी के द्वारा आ, किया जाता है, ओलंपिक्स ऑफ मिलिट्री पेट्रोलिंग। मतलब जैसे ओलंपिक्स होते हैं ना, तो फौज के भी ओलंपिक्स होते हैं, तो फौज के ओलंपिक्स को हम लोग क्या कहते हैं, फौज के ओलंपिक्स होते हैं कैम्ब्रियन पेट्रोल कंपटीशन 2023, जिसमें हम लोग जीत गए हैं, गोरखा वाले जीत गए हैं, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की बात की जा रही है। ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, ये मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका ब्रह्मोस के पूरे सिस्टम के बारे में। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, इसका टू स्टेज मिसाइल है, ठीक है, दो वेरिएंट है, एंटी शिप लैंड अटैक है। तो इसको बस आप पिछले पीडीएफ में देख लेना तो आपको क्लियर हो जाएगा। अब देखो सुखोई जो है फाइटर जेट है, सुखोई एक फाइटर जेट है, आपको पता है। अब सुखोई के अंदर हमने क्या यूज किया है, विरूपाक्षा रडार। तो अब इतना अंदर घुसने की जरूरत नहीं है, बस आपको इतना पढ़ना है कि विरूपाक्षा क्या है। ये एक रडार सिस्टम है, ये एक क्या सिस्टम है, रडार सिस्टम है। बस इतना इतना आपको याद रखना है, इतना इतना आपको लर्न करना है कि सुखोई के अंदर जो है अभी रिसेंटली एक एक सिस्टम का इस्तेमाल किया गया, वो कौन सा रडार सिस्टम का इस्तेमाल किया गया, उस रडार सिस्टम का नाम क्या था, तो आपको आंसर देना है विरूपाक्षा रडार, दैट्स इट. इससे ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। रडार, विरूपाक्षा रडार, राइट। चलिए ओके। अब देखिए सिक्किम में फ्लैश फ्लड्स आई हैं, ये ज़्यादा इतना आ, वो नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है, बस गलती से यहाँ पे आ गया। सिक्किम में फ्लैश फ्लड्स का मतलब होता है आकस्मिक बाढ़ आ जाना, ठीक है, कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है लेकिन एकदम से बाढ़ आ गई, तो उससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, मैंने कुछ ना कुछ सोच के ही डाला होगा जो मैंने अभी इग्नोर कर दिया था कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है। It is important how. Sikkim में फ्लैश फ्लड्स आना यानी कि एकदम से बाढ़ आ जाना, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आती है आने दो, अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। What is more important is कि एक ग्लेशियल है जिसका नाम है साउथ लोहोनक लेक इन सिक्किम, यानी कि सिक्किम के अंदर एक झील है जिसका नाम क्या है, दक्षिण लोनाक झील। अब यहाँ पे लोनाक है, यहाँ पे दक्षिण लोनाक झील है। अब ये झील इंपॉर्टेंट है, ये झील इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने ये करंट अफेयर डाला। एग्जामिनर ये झील से सवाल पूछेगा, दक्षिण लोनाक झील, ठीक है, that is south Lhonak lake, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। कहां पे है ये? ये बेसिकली असम में है, ठीक है, राइट, ओके राइट। अब देखिए एक बहुत खतरनाक साइक्लोन जो है उसका नाम क्या है, तेज। एक बड़ा खतरनाक साइक्लोन है जिसका नाम क्या है, तेज है। ये साइक्लोन हम लोग जो है कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ, कहाँ पे आया, अरब सागर में आया, ठीक है। और इसको जो नाम दिया गया है वो इंडिया के द्वारा दिया गया है। इसको नाम जो है तेज साइक्लोन जो है ये इंडिया के द्वारा दिया गया है।
राइट, इंडिया के द्वारा दिया गया है। अब देखिए, अब यहाँ पे इस करंट अफेयर में क्या इंपॉर्टेंट है, देखिए the high cost of cheap water, high cost of cheap water, ये बेसिकली एक रिपोर्ट है। ये कौन सी है? ये एक रिपोर्ट है, ठीक है। अब ये रिपोर्ट किसने पब्लिश की, ये इंपॉर्टेंट है। ये रिपोर्ट किसने पब्लिश की, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। So this report was published by World Wide Fund के द्वारा, ठीक है। वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा ये रिपोर्ट पब्लिश हुई है, ये इंपॉर्टेंट है। क्या हुआ इस रिपोर्ट के अंदर वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट किसने पब्लिश की ये इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा। और कब इसके इस, इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया? वर्ल्ड फूड डे को पब्लिश किया गया। कब रिपोर्ट को पब्लिश किया गया? वर्ल्ड फूड डे को पब्लिश किया गया, जो कि कब होता है? 16 अक्टूबर को। कब होता है बच्चों? 16 अक्टूबर को होता है, ठीक है। 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे 16 अक्टूबर को होता है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे होता है, तब इसको पब्लिश किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। अब ये भी सवाल याद रखने वाला है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, क्योंकि एक बार आया हुआ है ये सवाल। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ग्लैंड वॉन स्विट्जरलैंड के अंदर, ठीक है, ये आप याद रख लीजिएगा, स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, इसका हेडक्वार्टर है। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं गंगा डॉल्फिन की। किसकी बात कर रहे हैं बच्चों? गंगा डॉल्फिन की, गेंजेटिक डॉल्फिन कहते हैं इसको। स्टेट एक्वेटिक एनिमल जो है वो डिक्लेयर कर दिया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। स्टेट तो इनका जो है राज्य, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य का जलीय जीव घोषित कर दिया गया है, जलीय जीव घोषित कर दिया है। और ये याद रखिएगा, it is also national aquatic animal of India, मतलब पूरे भारत का भी ये एक्वेटिक एनिमल है, पूरे भारत का भी, पूरे भारत का भी एक्वेटिक एनिमल है, पूरे भारत का भी ये एक्वेटिक एनिमल है, ठीक है, राइट। चलो ओके, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बच्चों साइक्लोन हमून। साइक्लोन हमून जो है originated on the Bay of Bengal, Bay of Bengal में ये ओरिजिन हुआ है और इसका नाम जो है वो आ, एक पर्शियन नाम रख, ये हमून जो है वो एक पर्शियन वर्ड है, हमून जो है वो एक पर्शियन वर्ड है, ठीक है, that is that's that's it. Persian word मतलब, पर्शियन मतलब ईरान का एक वर्ड है, ईरानी भाषा का एक वर्ड है, ठीक है। नेक्स्ट आपको ये याद रखना है, मालदीव का जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए और उसमें जो है प्रेसिडेंट कौन चयनित हुए हैं, जो आज के टाइम पे बहुत हो हल्ला कर रहे हैं, मोहम्मद मुजी, आ, मुजी आ, क्या है, मोहम्मद मु, आ, मु, आ, मुजू, मोहम्मद मुजू, ठीक है, मोहम्मद मुजू जो है ये मालदीव के प्रेसिडेंट इलेक्शन हुए हैं, ठीक है। सो, आज की क्लास के अंदर तो हम लोग इतना ही करेंगे। हमने बहुत कोशिश की, बहुत अच्छे से हमने चीज़ें की हैं, जितना स्पीड चाहिए उतना स्पीड हमें रखना पड़ेगा, तो इसीलिए आज की क्लास में तो हम लोग इतना ही करने वाले हैं, राइट।